नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
विदर्भीय कला अकादमी के सदस्यों ने रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे भीषण युद्ध के मद्देनजर विश्व शांति के लिए नो वॉर विषय पर वैरायटी चौक स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा के पास छह बाय आठ फुट की कैनवास पर पेंटिंग प्रदर्शित की। प्रसिद्ध कलाकार हरिहर पेंडे ने शांति के प्रतीक कबूतर और युद्ध के सीन के साथ कैनवास पेंटिंग बनाई। महात्मा गांधी की प्रतिमा के पास रखे कैनवास ने मानो सभी को अहिंसा और शांति बनाए रखने का संदेश दिया। परिसर से आने जाने वाले लोगों ने पेंटिंग को देखकर कलाकारों की सराहना की। अकादमी के सचिव नानू नेवरे ने कहा कि कला क्षेत्र के लोगों ने इस महत्वपूर्ण कदम का स्वागत किया है। पास से गुजर रहे युवाओं ने भी पेंटिंग में दिलचस्पी दिखाई और अपने फोन पर पेंटिंग के साथ सेल्फी खींची। nagpur महानगर पालिका के स्वास्थ्य विभाग ने रविवार को शहर के सभी 10 जोन में 0 से 5 आयु वर्ग के बच्चों को पल्स पोलियो ड्रॉप पिलाने के अभियान की शुरुआत की। महापौर दयाशंकर तिवारी ने स्वर्गीय प्रभाकर राव दटके महाल रोग निदान केंद्र में एक बच्चे को ड्रॉप पिलाकर 1,81,000 बच्चों को डोज देने के अभियान का शुभारंभ किया। उन्होंने मनपा स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने के निर्देश दिए कि एक भी बच्चा पल्स पोलियो के ड्रॉप से वंचित न हो। इस अवसर पर विधायक प्रवीण दटके, उपमहापौर मनीषा धावड़े, मनपा आयुक्त Radhakrishnan B, Ram Joshi, Sanjay Mahajan, Sumedha Deshpande, doctor Narendra Bahirwar, doctor Vijay Joshi, doctor Sajid Khan, doctor Vijay Tiwari, doctor Smita Kadu, doctor Shama Mujawar तथा अन्य मान्यवर उपस्थित थे। इस अभियान में सभी मनपा अस्पताल, औषधालय, स्वयंसेवी संगठनों के क्लिनिक, रेलवे अस्पताल आदि सहयोग कर रहे हैं। nagpur महानगर पालिका ने रेलवे स्टेशन, गणेश टेकड़ी मंदिर, स्वामीनारायण मंदिर, बस स्टेशनों, ईट भट्टों, चेक पोस्ट, निर्माण स्थलों और अन्य स्थानों पर निवास कर रहे छोटे बच्चों के टीकाकरण के लिए मोबाइल टीमों के माध्यम से ट्रांजिट बूथ की व्यवस्था की है। 5 मार्च तक यह अभियान चलेगा। शहंशाह हफ्ते अकलीम हजरत सैयद मोहम्मद ताजुद्दीन बाबा रहमतुल्लाह अलैह का 6 मई अर्धवार्षिक उर्स शरीफ आज मनाया जाएगा। दरबार ताजुल औलिया के सज्जादा नशीन और सरकार ताजुल औलिया के पड़पोते हजरत बाबा सैयद यूसुफ इकबाल ताजी की सरपरस्ती में शाम 7:30 बजे दरबार में चादर पेश करने के बाद सज्जादा नशीन हाउस में हल्काए जिक्र, शजरा पठान, मिलाद ख्वानी और फातिहा शरीफ पढ़ी जाएगी। उसके बाद लंगर भोजन खिलाया जाएगा। इस अवसर पर हज्जन सैयदा रुबीना नाच ताजी, सैयद जरबीर ताजी, सैयद तालेब, काजी निजामुद्दीन, अब्दुल अमानी कुरैशी, शहादत अली, काजी नईमुद्दीन, सलीम खान, मोहम्मद अहमर, मोहम्मद आसिफ, हुसैन मोहम्मद मुख्य रूप से उपस्थित होंगे।
केंद्र सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत एडीआईपी एवं राष्ट्रीय आयु योजना के तहत दिव्यांग एवं 60 प्लस आयु वर्ग के वरिष्ठ नागरिकों को निःशुल्क सहायता राशि वितरण के लिए nagpur महानगर पालिका ने निरीक्षण शिविर का आयोजन किया। शिविर का आयोजन रविवार को मनपा के विवेकानंद नगर स्थित बैडमिंटन हॉल में किया गया। शिविर में महापौर दयाशंकर तिवारी, शिक्षण समिति अध्यक्ष दिलीप दिवे, नगर सेविका तारा लक्ष्मी यादव, वनिता दांडेकर, नगर सेवक लखन येरावार, अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नरेंद्र बहिरवार, लक्ष्मीनगर जोन के सहायक आयुक्त गणेश राठौड़, जोनल चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सुनील कामले आदि ने दौरा कर निरीक्षण किया। शिविर की शुरुआत में दिव्यांग व्यक्तियों एवं वरिष्ठ नागरिकों के आवश्यक दस्तावेजों की जांच के पश्चात उनका पंजीकरण किया गया। पंजीकरण के बाद विकलांग व्यक्तियों और वरिष्ठ नागरिकों का पूरी तरह से निरीक्षण किया गया और वे आवश्यक लाभ के लिए पात्र है या नहीं, इस विषय पर निर्णय लिया गया। विकलांग लोगों को कृत्रिम अंगों की आवश्यकता होती है, उनके लिए एक विशेष परीक्षा कक्ष की व्यवस्था की गई। स्क्रीनिंग शिविर में भाग लेने वाले सभी पात्र लाभार्थियों को आवश्यक सामग्री दिलाने हेतु आयोजकों ने पहल की। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने रविवार को धरमपेठ जोन के वार्ड 15 काचीपुरा में नाग नदी पर बने पुल का उद्घाटन किया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, स्थायी समिति अध्यक्ष प्रकाश भोयर, धरमपेठ जोन अध्यक्ष सुनील हिरनवार, nagpur सुधार प्रन्यास के विश्वस्त वरिष्ठ नगर सेवक संजय बंगाले, नगर सेविका रूपा राय, नगर सेविका उज्ज्वला शर्मा आदि उपस्थित थे। शुरुआत में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने पुल निर्माण कार्य के नेमप्लेट का अनावरण किया। उन्होंने पुल का भी निरीक्षण किया। धरमपेठ जोन के काछीपुरा में कुसुमताई वानखेड़े हॉल के पास नाग नदी पर बने पुल की हालत दरअसल ठीक नहीं है, जिससे क्षेत्र के नागरिकों को आने जाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मुख्य मार्ग पर भीड़भाड़ होने के कारण पुल पर से यातायात स्थानीय निवासियों के लिए सुविधाजनक है। नगर सेविका रूपा राय की पहल से महापौर दयाशंकर तिवारी को नागरिकों की सुविधा के लिए पुल के निर्माण का अनुरोध किया गया था। महापौर ने नागरिकों की सुरक्षा एवं सुविधा के मद्देनजर पुल के जीर्णोद्धार कार्य में आवश्यक सहायता प्रदान कर सभी बाधाओं को दूर किया। महापौर एवं स्थानीय पार्षदों द्वारा पुल निर्माण के लिए की गई पहल पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने उन्हें बधाई दी। अंजनगांव सुरजी के श्री देवनाथ पीठ के जगतगुरु श्री देवनाथ महाराज की महासमाधि के द्विशताब्दी वर्ष के अवसर पर nagpur महानगर पालिका द्वारा देवनाथ वेदपथ स्कूल के पास चौक का नाम जगतगुरु श्री देवनाथ महाराज चौक रखने का समारोह वैदिक परंपरा के अनुसार भव्य तरीके से संपन्न हुआ। नेमप्लेट का अनावरण केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और श्रीनाथ पीठाधीश्वर आचार्य जितेंद्रनाथ महाराज, शादानी दरबार के साई युधिष्ठिर लाल महाराज, श्रीमंत डॉक्टर मुधोजी भोसले और महापौर दयाशंकर तिवारी की उपस्थिति में किया गया। Mission for development and divinity trust और nagpur महानगर पालिका द्वारा चौक में नेमप्लेट के अनावरण के बाद वंजारी नगर मैदान में आयोजित एक समारोह में जितेंद्र नाथ महाराज ने श्रीनाथ पीठ की परंपरा का गौरवशाली इतिहास सुनाया। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने ऑनलाइन संदेश भेजकर देवनाथ महाराज को श्रद्धांजलि दी। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि जगतगुरु देवनाथ महाराज चौक का सर्वसम्मति से नाम रखना मनपा के लिए गर्व की बात है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने अपने भाषण में कहा कि देवनाथ पीठ वैद्य रवि आध्यात्मिक धर्म का मानक है और ऐसे संतों के कारण ही भारत का इतिहास और परंपरा संरक्षित रहा है। मध्य nagpur में खेल के मैदान के अभाव में बच्चे खेलने से वंचित रहते हैं। हालांकि nagpur महानगर पालिका की पहल से तीन करोड़ तिरानवे लाख रुपए की लागत से स्वर्गीय रामजीवन चौधरी क्रीड़ा संकुल बनाया गया था। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने विश्वास व्यक्त किया है कि मध्य nagpur के कई खिलाड़ियों को इस खेल परिसर के माध्यम से प्रशिक्षित किया जाएगा। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने रविवार को रामजीवन चौधरी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया। इस अवसर पर वे भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और nagpur निवासी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिलाड़ी मालविका बंसोड़ ने बैडमिंटन खेलकर खेल परिसर का उद्घाटन किया। इसके अलावा रामजी पहलवान मार्ग का भूमि पूजन और शुक्रवारी तालाब से अशोक स्तंभ तक उमरेड रोड का भूमि पूजन भी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किया। उन्होंने मालविका बंसोड़ का भी सत्कार किया। न्यू शुक्रवारी हिंदू उच्च प्राथमिक शाला परिसर में संपन्न हुए इस कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी, पूर्व राज्य मंत्री सुलेखा कुंभारे, विधायक प्रवीण दटके, कृष्णा खोपड़े, विकास कुंभारे, मोहन मते, पूर्व विधायक अशोक मानकर, उप महापौर मनीषा धावड़े, खेल समिति अध्यक्ष प्रमोद तभाने, मनपा खेल अधिकारी पीयूष आंबुलकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। रविवार सुबह को जरीपटका क्षेत्र की कुछ महिलाएं कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ अपनी शिकायत लेकर वार्ड एक के नगरसेवक विक्की कुकरेजा के कार्यालय पहुंची थी। बार-बार शिकायत करने के बाद भी समस्या का समाधान न होने से महिलाएं क्रोधित अवस्था में थी। देखते ही देखते बहस मारपीट में तब्दील हो गई। इलाके में कुछ स्थानों पर टायर जलाने की वजह से बाजार बंद रहा। सूचना मिलते ही पुलिस की बड़ी फोर्स घटनास्थल पर पहुंच गई। पुलिस की तैनाती के बाद परिसर मानो छावनी में तब्दील हो गया। दोनों दलों के नेता और पदाधिकारी पुलिस थाने पहुंचे। भाजपा कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर कार्यालय में तोड़फोड़ और मारपीट का आरोप लगाया, जबकि कांग्रेस ने कुकरेजा और उनके कार्यकर्ताओं पर महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार और मारपीट करने का आरोप लगाया। दिन भर तनाव की स्थिति बनी रही। पुलिस ने दोनों पार्टियों के कार्यकर्ताओं के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत मामले दर्ज किए हैं। युवा कांग्रेस कार्यकर्ता बाबू खान क्षेत्र में रहने वाली कुछ महिलाओं और युवकों के साथ कुकरेजा के कार्यालय पहुंचे थे। नाली की समस्या को लेकर बार-बार शिकायत करने के बाद भी कोई कार्रवाई न होने से महिलाओं में आक्रोश था। कुकरेजा के न मिलने पर बहस शुरू हुई और देखते ही देखते इस बहस ने विकराल रूप धारण कर लिया।
राज्य सरकार की ओर से कोवैक्सीन और कोविशील्ड टीके का पर्याप्त स्टॉक प्राप्त होने के कारण 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर आज शाम चार बजे तक टीकाकरण होने वाला है। इस आयु वर्ग के नागरिकों को कोविशील्ड टीका निःशुल्क दिया जाएगा। मनपा की ओर से बड़े पैमाने पर नागरिकों को टीका लगवाने का आह्वान किया जा रहा है। पहला डोज, दूसरा डोज और इसी तरह पात्र नागरिकों के लिए बूस्टर डोज लेने के लिए टीके पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। इसी तरह 15 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन टीके का स्टॉक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो चुका है। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन, ऑफलाइन दोनों तरीकों से पंजीकरण किया जा सकता है। यह जानकारी मनपा के स्वास्थ्य विभाग की ओर से दी गई है। इसी तरह ग्लोबल मॉल बर्डी में ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी सभी नागरिकों के लिए टीकाकरण सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बहिरवार ने दी है।
प्रभाग अठारह महल दसरा रोड कर्नल बाग परिसर के नागरिक अनेक समस्याओं से जूझ रहे हैं। इस प्रभाग के तीन पार्षद भारतीय जनता पार्टी से हैं तथा एक पार्षद कांग्रेस से है। चारों पार्षद अपने अपने कार्य क्षेत्र में दिग्गज माने जाते हैं, लेकिन फिर भी लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जो निर्माण कार्य पहले ही हो चुके हैं उनको फिर से किया जा रहा है, जिससे जनता के लिए सरल आवाजाही में बाधा उत्पन्न हो रही है। अच्छे रास्ते का फ्लोरिंग निकालकर फिर से उसको फिर से फ्लोरिंग किया जा रहा है। इससे परिसर के नागरिकों में गुस्सा साफ दिखाई दे रहा है। nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से शहर अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे की अध्यक्षता में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पीआरओ तथा पूर्व केंद्रीय मंत्री पल्लम राजू की उपस्थिति में भारत माता हॉल देवड़िया कांग्रेस भवन में डिजिटल सदस्यता पंजीकरण के संबंध में समीक्षा बैठक बुलाई गई है। बैठक में पूर्व केंद्रीय मंत्री विलास मुत्तेमवार, आशीष दुआ, राहुल साल्वे, विशाल मुत्तेमवार, विनोद दत्तात्रेय, विधान परिषद सदस्य एडवोकेट अभिजीत वंजारी, प्रदेश कांग्रेस महासचिव अतुल कोटेचा, डॉक्टर गजराज हटेवार, प्रोफेसर दिनेश बाना बाकोड़े, डॉक्टर अनीस अहमद, वीरेंद्र जगताप, संजय महाकालकर, प्रशांत धवड़, बंडोपंत टेंभुर्णे, निखिल धांदे, एडवोकेट अभय रणदिवे, राजेश कुंभलकर, रवि गाड़गे पाटिल, सुनील दाहिकर, विद्या सेलूकर, प्रवीण आगरे, नैश अली, इरशाद अली, डॉक्टर प्रकाश ढगे, महेश श्रीवास आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर डिजिटल मेंबरशिप में अग्रणी रहे राजेश परदेकी, सरफराज खान व सुनीता ढोले का अभिवादन किया गया। अपने अध्यक्षीय भाषण में विधायक विकास ठाकरे ने कहा कि डिजिटल सदस्यता के मामले में nagpur maharashtra में तीसरे स्थान पर है। उन्होंने आश्वस्त किया है कि सदस्यता में nagpur 31 मार्च से पहले maharashtra में नंबर 1 जरूर होगा। सभा को संबोधित करते हुए अखिल भारतीय कांग्रेस के पीआरओ पल्लम राजू ने कहा कि दरअसल डिजिटल सदस्यता अभियान का मुख्य उद्देश्य जागरूकता पैदा करना है।
हाल ही में nagpur हवाई अड्डे पर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पीआरओ एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री पल्लम राजू का स्वागत किया गया। संपूर्ण प्रदेश में पल्लम राजू की प्रमुख उपस्थिति में डिजिटल सदस्यता सभासद अभियान की शुरुआत की गई। nagpur हवाई अड्डे पर उनका स्वागत करते हुए विधायक व nagpur कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विकास ठाकरे, ग्रामीण अध्यक्ष पूर्व राज्य मंत्री राजेंद्र मुलक, पूर्व राज्य मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, विधायक एडवोकेट अभिजीत वंजारी, maharashtra प्रदेश कांग्रेस महामंत्री एवं सोशल मीडिया प्रमुख विशाल मुत्तेमवार, प्रदेश महामंत्री व उद्योग व्यापारी सेल के मुखिया अतुल कोटेचा, प्रदेश महासचिव शकूर नागानी, समन्वयक राहुल साल्वे आदि उपस्थित थे। nagpur महानगर पालिका द्वारा संचालित हिंदी प्राइमरी स्कूल तांडापेट में बच्चों को पोलियो डोज पिलाया गया। इस अवसर पर भारतीय जनता पार्टी कामगार आघाड़ी nagpur के अध्यक्ष भास्कर पराते, राजमाता जिजाऊ फाउंडेशन nagpur के अध्यक्ष शरायु निमजे के साथ साथ आंगनवाड़ी सेविका ज्ञानेश्वरी कावड़कर, सुपरवाइजर सरिता सोनटक्के, क्षितिज कावड़कर, चिराग पेटकर, कुणाल देशमुख, आरोप पिंपलघरे, लावण्य महाजन व स्थानीय नागरिकगण उपस्थित थे। अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन की nagpur जिला शाखा के तत्वावधान में विवाह योग्य अग्रवाल युवक युवतियों के लिए परिचय समारोह का आयोजन रविवार सुबह 10 बजे श्री अग्रसेन भवन रविनगर nagpur में हुआ। कार्यक्रम का उद्घाटन डॉक्टर उत्सव विजय अग्रवाल ने किया। समारोह में करीब 1200 अग्रवाल समाज के सदस्य उपस्थित थे। मंच पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि विनोद जी गुप्ता एवं विशेष अतिथि राजेश प्रहलाद राय खेतान, अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन maharashtra के उपाध्यक्ष एवं संयोजक कैलाश जोगानी, संयोजक एवं सहसचिव प्रमोद आर अग्रवाल, जिलाध्यक्ष अशोक अग्रवाल, सचिव संदीप अग्रवाल, कोषाध्यक्ष विजय सराफ, अग्रसेन मंडल nagpur की अध्यक्षता उर्मिला देवी अग्रवाल आसीन थे। स्वागत भाषण कैलाश जोगानी व अध्यक्षीय संबोधन अशोक अग्रवाल ने दिया। मंच संचालन विजय सराफ ने किया। मंच पर करीब 150 प्रत्याशियों ने अपना बहुत सुंदर तरीके से परिचय दिया, जिसमें उन्होंने अपनी सारी जानकारी के अलावा अपने जीवन साथी में क्या खूबियां होनी चाहिए इसकी जानकारी अभिभावकों को दी। परिचय लेने का कार्य कैलाश जोगानी, अशोक अग्रवाल एवं विजय सराफ ने किया। समारोह में आने वाले प्रत्याशियों के बायोडाटा की कॉपियां निकालकर उसकी फाइल बनाकर प्रत्याशियों को दी गई। समारोह में पुणे, मुंबई, बैंगलोर, छत्तीसगढ़, vidarbha से प्रत्याशी उपस्थित थे। शहर के विकास के लिए सभी राजनीतिक दलों के लोगों को एक साथ आना होगा और आउट ऑफ द बॉक्स अवधारणाओं के साथ उसकी सफलता के बारे में विचार मंथन करना अत्यंत हर्ष का विषय होगा। शहर में वनस्पति उद्यान विकसित करने का प्रयास किया गया, लेकिन अब तक की प्रगति अपेक्षा के अनुरूप नहीं रहा। अब हम तेलनखेड़ी उद्यान विकसित करने जा रहे हैं। दुनिया भर से विभिन्न प्रकार के गुलाब लगाकर शहर को सुंदर बनाने का प्रयास किया जाएगा और इसके लिए जन भागीदारी बेहद जरूरी है। इस आशय के विचार केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने nagpur कट्टा कार्यक्रम में व्यक्त किए। nagpur कट्टा कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी, मुधोजी राजे भोसले, सांसद डॉक्टर विकास महात्मे, सांसद कृपाल तुमाने, वरिष्ठ पत्रकार प्रकाश दुबे, अजय संचेती, विधायक जोगेंद्र कवाड़े, विलास काले, डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा, एडवोकेट घारपुरे, बबनराव तायवाड़े सहित कई गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। नागपुरी कट्टा की भूमिका पर शुरुआत में जयप्रकाश गुप्ता ने जानकारी दी। गडकरी ने कहा कि तेलंगखेड़ी उद्यान के विकास के लिए लोगों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक फूल, विभिन्न प्रकार के गुलाब प्राप्त करने में मदद करनी चाहिए। हेरिटेज कमेटी के कारण पुराने भवन की मरम्मत नहीं हो सकी, अतः इस विषय पर भी मनपा प्रशासन को कार्य करना होगा। सार्थक फाउंडेशन nagpur शहर और ग्रामीण क्षेत्र का एक प्रमुख समाजसेवी, व्यावसायिक और औद्योगिक संगठन है। हाल ही में इस संगठन के द्वारा महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित का सत्कार किया गया। एयरपोर्ट साउथ मेट्रो स्टेशन के कन्वेंशन सेंटर में आयोजित एक समारोह में प्रमुख अतिथि के रूप में पूर्व मंत्री सतीश चतुर्वेदी, पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, केंद्रीय खादी ग्रामोद्योग विभाग के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता आदि उपस्थित थे। संस्था द्वारा किए गए सत्कार के उत्तर में डॉक्टर दीक्षित ने कहा कि दरअसल इस सम्मान का असली हकदार महामेट्रो टीम है। करीब 11,000 कामगारों ने मिलकर दिन रात गर्मी, बारिश और सर्दी में कार्य कर लक्ष्य पूरा करने में अहम योगदान दिया है। डॉक्टर दीक्षित ने कहा कि जितनी कुशल टीम होगी उतना ही अच्छा काम होगा। मैं महामेट्रो की टीम को धन्यवाद देता हूँ, साथ ही नागरिकों द्वारा दिए गए सहयोग के प्रति भी आभारी हूँ। आप सब लोगों ने हमारे कार्य को सराहा और सम्मान दिया, यह हमारे लिए बहुत सम्मान की बात है। उन्होंने शहरवासियों का फिर से आभार मानते हुए कहा कि जन सहयोग के कारण ही बेहतरीन दर्जे का कार्य समय पर पूरा करने में हमें सफलता मिली है। आज तक देश में किसी भी सरकार ने व्यापारियों की समस्याओं को हल करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई है, न ही देश के घरेलू व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए कोई नया कदम उठाया है। और आज इस स्थिति के कारण देश भर के व्यापारी बहुत नाराज हैं, जिसको लेकर अब confederation of all India traders CAT के बैनर तले देश भर के व्यापारी नेताओं ने व्यापारियों को वोट बैंक के रूप में जोड़ने का निर्णय लिया है। इसके लिए आगामी 11 मार्च से देश भर में एक राष्ट्रीय आंदोलन चलाया जाएगा। इस आंदोलन में देश के चालीस हजार से ज्यादा व्यापारी संगठन शामिल होंगे। कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया एवं राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने बताया है कि ये निर्णय कैट की दो दिवसीय नेशनल गवर्निंग काउंसिल की 23-24 फरवरी को दिल्ली में हुई बैठक में लिया गया, जिसमें देश के सभी राज्यों के 150 से अधिक प्रमुख व्यापारी नेता शामिल हुए। बैठक में भाग लेते हुए सभी व्यापारी नेताओं ने एक स्वर से कहा कि देश के राजनीतिक परिदृश्य ने अब तक व्यापारियों को खूब छला है और हमेशा व्यापारियों को अपनी राजनीति का मोहरा ही बनाया है। इस अन्याय के खिलाफ खड़े होने का समय आ गया है। सभी maharashtra के nagpur निवासी तथा राजपूत समाज के विभिन्न संगठनों के हितार्थ श्री राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना का स्थापना दिवस nagpur में 3 मार्च को आयोजित किया गया है। प्रदेश अध्यक्ष अर्जुन सिंह ठाकुर के नेतृत्व में hotel sunrise and resort Koradi road nagpur में संगठन का स्थापना दिवस कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इस कार्यक्रम के सफल आयोजन की शुभकामनाएं maharashtra के राज्यपाल महामहिम भगत सिंह कोश्यारी ने पत्र देकर दी है।
कार्यक्रम में संपूर्ण भारत के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के पदाधिकारी व प्रांत अध्यक्ष, प्रदेश पदाधिकारी, सभी जिला अध्यक्ष, महिला अध्यक्ष तथा विशेष अतिथि उपस्थित होंगे। विशेष रूप से हिंदू हृदय सम्राट वीर महाराणा प्रताप सिंह के विचारक राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेडी, राष्ट्रीय संयोजक अजित सिंह मामंडोली, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष योगेंद्र सिंह कटार, राज सिंह शेखावत, गुजरात इकाई के प्रदेशाध्यक्ष व महासचिव आनंद सिंह ठोके, प्रदेश प्रभारी सुभाष ठोके, प्रदेश कोर कमेटी अध्यक्ष बाला साहेब पाटिल, वीरेंद्र सिंह तोमर, छत्तीसगढ़ प्रदेश अध्यक्ष विनय सिंह, प्रदेश संगठक मंत्री झारखंड जीवन सिंह शेरपुर, प्रदेश अध्यक्ष मध्य प्रदेश राकेश सिंघल, उत्तर प्रदेश कुंवर पंकज सिंह पूर्णी, संगीता सिंह, भगत सिंह राजपूत, राष्ट्रीय महामंत्री केतन सिंह ठाकुर, महिला प्रदेश अध्यक्ष सोनाली ठाकुर, मृदुला मनोज सिंह सिसोदिया, मंजीत सिंह मिटावत भी मुख्य रूप से उपस्थित होंगे। जरीपटका स्थित श्री कलगीधर सत्संग मंडल के तत्वावधान में मंगलवार 1 मार्च 2022 को महाशिवरात्रि पर्व मनाया जाएगा। कार्यक्रम का आरंभ सुबह छह बजे जपुजी साहिब व श्री सुखमणि साहिब के सामूहिक पाठ के साथ होगा। इसके पश्चात श्री गुरु गोबिंद सिंह द्वारा रचित श्री दसम ग्रंथ में वर्णित शिव अवतार के जीवन चरित्र के प्रसंग पर एडवोकेट माधवदास ममतानी प्रवचन करेंगे। कार्यक्रम का समापन आरती, ग्यारह गुरुओं व श्री दसम ग्रंथ वर्णित आदिशक्ति भवानी माता की स्तुति, अरदास व प्रसाद वितरण के साथ होगा। एडवोकेट माधवदास ममतानी ने सभी श्रद्धालुओं से इस कार्यक्रम में कोविड नियमों का पालन करते हुए दसम ग्रंथ में वर्णित श्री शिव अवतार कथा से लाभान्वित होने की विनम्र अपील की है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हज़ार नौ सौ उनासी वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर तकरीबन साढ़े चार लाख रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे डेढ़ हजार रुपए का सामान भी जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत छह मामलों में ग्यारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक लाख चौरानवे हजार रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने ये आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।